नमस्कार साथियों, Infusion Notes के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। इस सेशन में 25 महत्वपूर्ण क्वेश्चन General Science के देखेंगे। ये सभी क्वेश्चन साथियों एनसीईआरटी की बुकों में से तैयार किए गए हैं। साथ में ही कुछ क्वेश्चन हैं जो साथियों पुराने एग्जाम में आए हुए हैं। मेरे द्वारा किया जा रहा यह प्रयास कि मैं आपको डेली General Science के 25 महत्वपूर्ण क्वेश्चन प्रोवाइड करा रहा हूं और इसी के साथ 25 महत्वपूर्ण क्वेश्चन है जो इंडिया जीके के भी आपको डेली मिल रहे हैं। मेरे द्वारा किया जा रहा यह प्रयास आपको पसंद आ रहा है तो इस सेशन को लाइक व शेयर जरूर कीजिएगा। Infusion Notes के यूट्यूब चैनल को लाइक व सब्सक्राइब कीजिएगा। शुरुआत करेंगे साथियों सेशन की। पहला क्वेश्चन आपके सामने है, आपसे पूछा गया है किसमें परमाणु संलयन प्रतिक्रियाएं स्वचालित रूप से होती है, तो आंसर होगा सूर्य में। आंसर होगा सूर्य में। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा, किसमें परमाणु संलयन प्रतिक्रियाएं हैं जो स्वचालित रूप से होती है, आंसर होगा सूर्य में होती है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा, पूछा जा सकता है। आगे है सूर्य की ऊर्जा किस माध्यम से उत्पन्न होती है, तो आंसर होगा नाभिकीय संलयन। ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट रहेगा, पूछा जा सकता है। सूर्य की ऊर्जा किस माध्यम से उत्पन्न होती है, नाभिकीय संलयन से उत्पन्न होती है साथियों। आगे है सितारों में प्लाज्मा बनना बनने का कारण क्या है, सितारों में प्लाज्मा बनने का क्या कारण है, तो आंसर होगा उच्च तापमान। ये क्वेश्चन भी बढ़िया है, पूछा जा सकता है। सितारों में प्लाज्मा बनने का क्या कारण है, आंसर होगा उच्च तापमान। आगे है एटम बम का आविष्कार किसने किया था, एटम बम का आविष्कार किसने किया था, तो आंसर होगा साथियों जे रॉबर्ट ओपनहाइमर ने। जे रॉबर्ट ओपनहाइमर ने किया था। किसका आविष्कार, एटम बम का। आगे है भारत ने अपना पहला परमाणु बम का परीक्षण है जो कब किया था, तो आंसर होगा 18 मई 1974 को किया था। कब किया था, तो साथियों इसका आंसर होगा 18 मई 1974 को किया था। आगे बढ़ेंगे। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है भारत के पहले सफल परमाणु परीक्षण का कोड था, उसका नाम क्या था, स्माइलिंग बुद्धा था। ये क्वेश्चन साथियों कई प्रतियोगिता परीक्षा में पूछा जा सकता है, काफी लेवल का क्वेश्चन है ये, साधारण क्वेश्चन नहीं है, काफी बढ़िया क्वेश्चन है साथियों। आपसे पूछा है भारत के पहले सफल परमाणु परीक्षण का कोड का क्या नाम था, तो आंसर होगा स्माइलिंग बुद्धा। आगे है भारत का पहला परमाणु विस्फोट का स्थल पोखरण किस राज्य में है, तो राजस्थान में है। कहां पर है, तो आंसर होगा राजस्थान में है। आगे बढ़ेंगे। अगला क्वेश्चन साथियों आपसे पूछा है भारत ने पोखरण में अपना दूसरा परमाणु परीक्षण किस वर्ष किया था, तो आंसर होगा उन्नीस अट्ठानवे में किया था। आगे है नाभिकीय रिएक्टरों में ईंधन के रूप में किसका उपयोग किया जाता है? तो यूरेनियम का किया जाता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा, पूछा जा सकता है नाभिकीय रिएक्टरों में ईंधन के रूप में किसका उपयोग किया जाता है? तो आपका आंसर होगा यूरेनियम का किया जाता है। आगे है टेलीफोन का आविष्कार किस वर्ष से किया गया? तो आंसर होगा अठारह में। ये क्वेश्चन कई बार पूछा जाता है साथियों की टेलीफोन का आविष्कार है जो किस सन में किया गया था? तो आंसर होगा अठारह में किया गया था। आगे है प्रत्या प्रत्यावर्ती धारा का आविष्कार है किसने किया था? तो आंसर होगा निकोला टेस्ला के द्वारा किया गया। ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है, रहेगा। आपसे पूछा है प्रत्यावर्ती धारा का आविष्कार किसने किया? तो आंसर होगा निकोला टेस्ला के द्वारा जो किया गया था। आगे बढ़ेंगे। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है फाउंटेन पेन का आविष्कार है किसने किया था? तो आंसर होगा लेविस वाटरमैन। किसने किया था? तो आंसर होगा लेविस वाटरमैन के द्वारा किया गया था। फाउंटेन पेन का आविष्कार किसने किया था? लेविस वाटरमैन के द्वारा किया गया था साथियों। आगे है फाउंटेन का जो पेन है वो किस सिद्धांत पर कार्य करता है? ये इंपॉर्टेंट है साथियों, ये क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है। फाउंटेन पेन किस सिद्धांत पर कार्य करता है? तो आंसर होगा केशिकत्व के सिद्धांत पर है जो कार्य करता है। किस सिद्धांत पर कार्य करता है? केशिकत्व के सिद्धांत पर कार्य करता है। आगे है साथियों थर्मोस्कोप का आविष्कारक आविष्कारक है जो किसे माना जाता है, यानी थर्मोस्कोप का आविष्कार किसने किया? तो आंसर होगा गैलीलियो गैलीली। इंपॉर्टेंट है, ये पूछा जाता है साथियों कई बार। आपसे पूछा है थर्मोस्कोप का आविष्कार है जो किसे ने किया? तो आंसर होगा गैलीलियो गैलीली को माना जाता है, यानी गैलीलियो गैलीली के द्वारा है जो थर्मोस्कोप है इसका आविष्कार किया गया था। आगे है आधुनिक पेंसिल का आविष्कार सबसे पहले कहां पर हुआ था? तो यूरोप फ्रांस में हुआ था। आगे है साथियों सापेक्षता का सिद्धांत किससे संबंधित है? तो आंसर होगा अल्बर्ट आइंस्टीन से। आपसे पूछा है सापेक्षता का सिद्धांत है जो किससे संबंधित है? तो आंसर होगा अल्बर्ट आइंस्टीन से। आगे है एमसीबी, एमसीबी का पूरा नाम क्या है? तो मिनिएचर सर्किट ब्रेकर। क्या होगा? मिनिएचर सर्किट ब्रेकर इसका पूरा नाम रहेगा। आगे बढ़ेंगे। आगे है लेजर के प्रयोग से की जाने वाली थ्री डी इमेजिंग प्रक्रिया क्या कहलाती है? तो होलोग्राफी कहलाती है। ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट रहेगा साथियों, पूछा जा सकता है। लेजर के प्रयोग से की जाने वाली थ्री डी इमेजिंग प्रक्रिया क्या कहलाती है? तो आंसर होगा होलोग्राफी कहलाती है। आगे है औसतन कितनी बार बिजली धरती पर गिरती है? तो प्रति सेकंड सौ बार गिरती है। आगे है एक कार की गति किस पर निर्भर करती है? तो आंसर है स्पीडोमीटर पर। किस पर है? स्पीडोमीटर इसका आंसर रहेगा। कार की गति है वो किस पर निर्भर करती है? स्पीडोमीटर पर निर्भर करती है। आगे है पृथ्वी की सतह के नीचे फंसी गर्मी को क्या कहते हैं? तो आंसर होगा भूतापीय ऊर्जा कहा जाता है। क्या कहा जाता है? तो आंसर होगा भूतापीय ऊर्जा कहा जाता है। आगे है जीएसपी का पूरा नाम क्या है? तो आंसर होगा ग्लोबल पोजीशनिंग सिस्टम। क्या है? ग्लोबल पोजीशनिंग सिस्टम रहेगा। जीएसपी का पूरा नाम क्या है? तो आंसर होगा ग्लोबल पोजीशनिंग सिस्टम रहेगा। आगे है चंद्रशेखर सीमा किस पर लागू होती है? तो आंसर है सितारों पर। किस पर लागू होती है? सितारों पर। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है, ओमिक उपकरणों का वर्तमान जो वोल्टेज ग्राफ है वो किस रूप में है? तो रैखिक ग्राफ के रूप में है, ये भी इंपॉर्टेंट रहेगा साथियों। आपसे पूछा है ओमिक उपकरणों का जो वर्तमान में वोल्टेज ग्राफ है वो किसके रूप में है? तो आंसर होगा रैखिक ग्राफ के रूप में है। अगले क्वेश्चन पर बात करेंगे, अभी तक वैज्ञानिकों द्वारा पदार्थ की कितनी अवस्थाएं तय की गई है? तो पांच अवस्थाएं साथियों तय की गई है, पूछा जा सकता है। तो साथियों ये 25 महत्वपूर्ण क्वेश्चन थे General Science के, वो मैंने आपके साथ शेयर किए। इसी प्रकार इसकी पीडीएफ का लिंक साथियों डिस्क्रिप्शन में मैं लगा दूंगा, वहां से आप डाउनलोड कर सकेंगे। Infusion Notes के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कीजिएगा, और साथियों टेलीग्राम पर भी जुड़िए Infusion Notes के, वहां पर आपको डेली जो पीडीएफ होती है करंट अफेयर्स की वो मिल रही है। इसके अलावा जो महत्वपूर्ण क्वेश्चनों की सीरीज है उसकी भी पीडीएफ मिलेगी, मंथली की भी मिलेगी। इसके अलावा जो भी महत्वपूर्ण मुद्दे होते हैं करंट अफेयर्स से संबंधित उनकी भी पीडीएफ आपको फ्री में मिल जाएगी। तो Infusion Notes के यूट्यूब चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिएगा, अपने दोस्तों में भी शेयर कीजिएगा। धन्यवाद साथियों।